ब्लैक लिस्ट में पाकिस्तान टेरर फंडिंग रोकने के 11 मापदंडों में रहा पाकिस्तान फेल आपको बता दें कि टेरर फंडिंग के खिलाफ सुरक्षा उपायों के 11 मापदंडों में फेल होने के बाद पाकिस्तान को एक बड़ा जटका लगा है पाकिस्तान को Financial Action Task Force यानि की FATF ने Blacklist में डाल दिया है अक्टूबर महीने तक पाकिस्तान को FATF Asia Pacific Group Blacklist कर सकता है दरसल Asia Pacific Group यानि की APG के मानकों को पूरा करने में पाकिस्तान विफल साबित हुआ है APG की अंतिम रिपोर्ट के मुताबिक टेरर फंडिंग के स्खिलाफ सुरक्षा उपायों के लिए 11 मापदंडों में से 10 को पूरा करने में पाकिस्तान विफल साबित हुआ है इसके अलावा पाकिस्तान अपने कानूनी और वित्तिय प्रणालियों के लिए 40 मानकों में से 32 को पूरा करने में भी असफल रहा है इसके बाद अब पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट किया जाएगा क्योंकि FATF की 27 पॉइंट्स एक्षन प्लान की 15 महीने की समयावधी इसी साल अक्टूबर महीने में खत्म हो रही है